लोकसबानी चुट्टीनू भीगल फुकाई चुकी उचे, दरेक मुद्धाओ पर आवखदे लोकसबानी चुट्टीनी लड़ावानी छे, परंदी सौती महतोनों मुद्धों छे, मौंगोहरी नो, जे प्रकारे मौंगोहरी वजी लईने सौती वजारे जो असर कुनी थती ह जो जो चे, असर कुनी सौती अन। फाइदा भी आप तेले चे ने घणा नुक्सान भी करेला चे महगवारी ना मुद्धे कही है तो महगवारी मा अमार रसोडा नू बजेट पांच हजा जे पहला थतू तो यह जगे है ते आट हजास दी कोची गएलू छे ले महगवारी तो वधीज गएली छे नथी सरकार को यह पांच मेंटे कहसू करती नथी लोकल पबलीक माटे कासू करती अन्ने सरकार नँ descendants के फाइदा बाइमें लाए छे कैंगे जाइने साल जी कार मुद्ध करी ने जे समय धूसमन नीसमय भं़रत माटे करी यह बयक्तिहों बाइम nature सुटेब दो कि जयों की संद्रेचा मोगाक कमेनन निकला जोरं पड़ेशिया फमकर और में प awfully Corps क्षेश के लिए मेंश्याए छिह cabbage चा要श्ड़ के सब्सक्राइखु पहली पर शेल कर Сबस ने हमारा जाय करें पीने की चीज़ों पर पहुत ध्यान देना चाहिए जहां पर फ्रेट हायर होते जा रहे हैं तो उस चीज़ पर उनको गवर्मेंट को ध्यान देना चाहिए कि बच्चों को अच्छी से फैसिलिटी मिले और अच्छा उनका वह हो सके फ्यूचर विद्ध पांस साल अपने सरक पांस साल तक रही है नहीं तो भी बहुत सारी चीज़े महंगी हुई है ऐसा कोई सरकार का कोई नया फरक नहीं दिखा जैसे कॉंग्रेस का साशन दा वैसे बीजेपी का साशन चला है जो हम सोचते थे कि शायद बीजेपी के साशन में कुछ अलग दिखेगा वैसा कुछ चाहे आप गाल, चावल, कोई भी चीज़ देखिए हर चीज महंगी वहीं की वहीं है और आप उल्टा सोच सकते हैं कि शायद कुछ और बढ़ा है महंगाई इसके विपरित आप देखिए बेरोजगारी और बाकी मुद्बे भी खड़े के खड़े हैं तो बात वहीं की वह पी ना कॉंग्रेस देखके दे बल्कि हम वोट हमारे एरिया के जो री प्रेसेंटेटिव है ज़के वह ही और जो हमें कल देखिए थे और लेलेधे, वोत करो जो तो हू कही राच है, आपको क्या लगता है? इस साहया कि पांच साल रहे हैं, और आप है चूना और करना है. किस तरह के मुद्डी में हैं और उस मुद्डे को देखे आप वोट करेंगे? हम सिर्फ मोधी जी को देखकर ही वोट करेंगे 70 साल के शासन में जो कॉंग्रेट सरकार नहीं कर पाई है वो 5 साल में मोधी जी ने किया है और इस देश के हित के लिए जो अच्छा जो बेटर हो सकता था वो मोधी जी ने किया है बात करें हम आतंकवाद की तो आतंकवाद के लिए 70 साल में इतना आतंकवाद हमारे देश में फैल गया था लेकिन 5 साल में मोधी जी ने बिलकुल उसका सफाया कर दिया है कहीं पर बंबलास्ट नहीं होता है और अगर कोई एक्शन लेते भी है आतंकवादी तो सर्जिकल स्ट्राइक जैसे करवाया मोधी जी ने तो वो एक दम से एक्शन लेते हैं ऐसा नहीं होता है पहले कॉंग्रेस के राज में क्या होता था कि अगर कुछ ऐसा हुआ है कहीं बंबलास्ट हुआ है तो उस पर कारवाई चलती रहती थी सालों साल वो केस निकल जाता था लेकिन अभी मोधी जी के राज में ऐसा नहीं हो रहा है सर्जिकल स्ट्राइक जैसे उन्होंने करवाई तो पटापट डिसीजन लेते हैं हर चीज के लिए वो कोई भी मैटर हो मोधी जी की सरकार से हम लोग बहुत खुश है और चाते हैं कि आने वाली जो सरकार है वो भी मोधी जी की ही होनी चाहिए हम लोग मोधी जी को ही वोट करेंगे पांस साल खतम हो चुके हैं और पांस साल में राजनिती काफी बदली है कौनसे ऐसे मुद्ध हैं कौनसे ऐसे बात हैं जिन को देखकर आने वाले दिनों में चुनाव करेंगे और पिछले पांस साल जो सरकार करें मोधी सरकार करें उसको आप किस सरा से देखते हैं मोधी सरकार ने बहुत अच्छा काम किया है सब बोलते हैं GST, GST लेकिन इन फ्यूचर वो बहुत अच्छा करके जाएगा बिल्कुल कहते हैं जो बहमानी है सब खत्म हो जाएगी और में बुता जो फीस का चल रहा है आजकल स्कूलों का में बास इतनी है कि जो जैनुएन है जो अकॉर्डिंग टू रखा गया है उतनी ली जाए इतना ही चाहते हैं और कुछ नहीं हम लोग और मोधी सरकार बेस है उनको ही वोट करना चाहेंगे थेंक्यू इन फ्यूचर जो आजे ये तो इस आरू रहे से अने इमनुचे वीजन चे इस आरू शे हाउस माटे स्पेशली करना के हाउस वाइफ ने आखो घर हैंडल करवानू होई शे तो इन आमाटे तो हमें आवक्ते बीजेपी ने वोट करे शो मोधी जी ने तो हम महिला होँचे जे रसोडाचे शाज होती होचे परांदू साथे ने राजनीती ने बन सारीएं भी परक रहे ले थे तमाम उंद्धा और तेमने वाद करी छला 75 वरसमा सरकारे शो कामगीरी करीने आव ना रा 545 वरसमाडे सरकारे जे वाइदा करिया होचे तेमावन तेमने वरज होचे, जोवान होई छे के 23 साइज के जरे गुजरात मां मद्दान थे साइज ने 23 में मेनार होचे परिनामा होचे, तरे परिनामा कोनों विज़ाई थाई छे कैमेरा में राकेश गिराचे साथे ते जस्मों दी जी 24 लाग सूरत